जय श्री कृष्ण। आज हम सूर्यभेदी प्राणायाम करना सीखेंगे। उससे पहले हम यह जानते हैं कि सूर्यभेदी प्राणायाम करने से हमें क्या लाभ होता है। सूर्यभेदी प्राणायाम करने से श्वास संबंधित सभी रोग नष्ट हो जाते हैं। जिनको सर्दी जुकाम रहता है या फिर फेफड़े से संबंधित एलर्जी हो जाता है, उन्हें यह सूर्यभेदी प्राणायाम बहुत लाभ पहुंचाता है। जिनको लो बीपी की समस्या है उनके लिए तो यह रामबाण होता है। जो व्यक्ति सुस्त रहते हैं, जिसके अंदर ऊर्जा, उत्साह, पराक्रम, वीर और शौर्य नहीं होता है, उनके अंदर सूर्य जैसा ओजस्विता, तेजस्विता आ जाता है। तो चलिए हम लोग सूर्यभेदी प्राणायाम कैसे किया जाता है इस विधि को सीखते हैं। सबसे पहले हम अपना दाहिना हाथ उठाएंगे और दाहिना हाथ उठाकर ये दोनों उंगली को मस्तक पे रखेंगे और अपने इस दोनों उंगली के बगल वाले उंगली से अपने बाएं भाग की छिद्रिका को दबाएंगे। कमर गर्दन बिल्कुल सीधा रखेंगे और दाएं भाग की छिद्रिका से एक श्वास को भरने में 10 सेकेंड लगाएंगे। अब अंगूठा से अपने दाहिने भाग की छिद्रिका को बंद कर देंगे और जो श्वास हमने भरा है वह श्वास को बाएं भाग की छिद्रिका से छोड़ देंगे। फिर पुनः हम दाहिना से लेंगे, बायां से छोड़ेंगे, दायां से लेंगे और बायां से छोड़ेंगे, दाहिना छिद्रिका से लेंगे, बायां से छोड़ेंगे। यह कर्म आप 10 से 15 मिनट तक प्रतिदिन कर सकते हैं। अनुलोम विलोम यानी कि उल्टा सुल्टा अनुलोम विलोम का मतलब होता है, वो हम अपने दाहिना भाग से लेते हैं, बायां से छोड़ते हैं, फिर बायां से लेकर दाहिना से छोड़ते हैं, वो अनुलोम विलोम हो गया। और यह सूर्यभेदी प्राणायाम है। इसमें हम अपने दाहिने भाग की छिद्रिका से लेते हैं और बाएं भाग की छिद्रिका से छोड़ देते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। जय श्री कृष्ण।